हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel UP online coaching में। जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल पर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद की समस्त कक्षाएँ हिंदी में संचालित हो रही हैं। इसी क्रम में मैं आपको कक्षा आठ का गणित पढ़ा रहा हूं और आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठ के गणित में अभ्यास एक बी। पीछे का हम पढ़ चुके हैं, जो आपको अगर पीछे का देखना है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब हम पढ़ चलते हैं विलंब न करते हुए अपने पहले प्रश्न पे कि निम्नांकित कथनों में सत्य या असत्य बताइए। पहले पहला प्रश्न जो है उसमें सत्य और असत्य बताना है, जिसमें पहला है माइनस चार बटे पाँच प्लस माइनस चार बटे पाँच बराबर माइनस आठ बटे पाँच। तो जब आप इसको जोड़ के देखेंगे तो हमें माइनस आठ बटे पाँच ही प्राप्त होगा। तो इसका मतलब क्या है ये कि ये सत्य है। अगला जो है पहले का दूसरा है माइनस छः बटे सात प्लस छः परिमेय संख्या नहीं है। जब हम इन दोनों संख्याओं को जोड़ेंगे तो हमें प्राप्त होगा कि जो संख्या हमें प्राप्त हो रही है वो परिमेय संख्या है, लेकिन ये कथन कह रहा है कि परिमेय संख्या नहीं है, तो ये क्या हुआ, असत्य, मतलब ये गलत है, ये जो कथन है वो गलत है। और अगला प्रश्न है, दो परिमेय संख्याओं के जोड़ने का क्रम बदलने पर, दो परिमेय संख्याओं के जोड़ने का क्रम बदलने पर योगफल वही रहता है। दो परिमेय संख्याओं के जोड़ने का क्रम बदलने पर योगफल वही रहता है, तो ये कथन भी हमारा क्या है, सत्य है। ये कथन भी क्या है, सत्य है, मतलब सही है। अगला कह रहा है कथन कि तीन परिमेय संख्याओं का योगफल परिमेय संख्या नहीं होता है, तो ये कथन जो है वो भी असत्य है, क्योंकि दो परिमेय संख्या हो या तीन परिमेय संख्याओं को जोड़ने पर हमें परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। अब चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे, दूसरे प्रश्न पे, जो कि कह रहा है कि परिमेय संख्याओं को जोड़कर बताएं कि योगफल परिमेय संख्या है अथवा नहीं है। तो जोड़कर बताना है, नहीं तो वैसे तो हमको पता ही है कि दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने पर योगफल परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। दो परिमेय संख्याओं को जोड़ने पर योगफल परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। दूसरा है कि परिमेय संख्याओं का जोड़, परिमेय संख्याओं को जोड़कर बताना है कि योगफल परिमेय संख्या है कि नहीं है, जिसमें पहला प्रश्न है माइनस तीन बटे चार और तीन। तो क्या करेंगे, माइनस तीन बटे चार प्लस तीन बटे एक, इनका लघुत्तम लेंगे तो लघुत्तम होगा चार, ये होगा माइनस तीन प्लस तीन गुणे चार से जब गुणा करेंगे तीन गुणे चार, तो ये क्या होगा माइनस तीन प्लस बारह, चार तीन बारह बटे चार। आप लोग गुणा करके जोड़ के देखेंगे तो माइनस तीन प्लस बारह यानी कि हमें जो प्राप्त होगा वो क्या प्राप्त होगा नौ बटे चार, जो कि एक परिमेय संख्या है। जोड़ कर ही बताना है परिमेय संख्या है कि नहीं है, तो नौ बटे चार प्राप्त हो रहा है वो परिमेय संख्या है। ऐसे ही हम दूसरा प्रश्न भी इसका कर लेंगे, उसमें ठीक इसी प्रकार से दिया हुआ है। अब हम अपने तीसरे प्रश्न पे आते हैं जिसमें कह रहा है कि दोनों पक्षों को हल करके सत्यापित कीजिए। तीसरा है दोनों पक्षों को हल करके सत्यापित कीजिए। दोनों पक्षों को हल करके सत्यापित कीजिए। तो उसमें पहला जो है, तीसरे में पहला प्रश्न, हम सारा सवाल नहीं बताएंगे, एक एक सवाल बता देंगे, बाकी आप लोग करते जाइएगा। माइनस पाँच बटे आठ प्लस माइनस नौ बटे तेरह बराबर माइनस नौ बटे तेरह प्लस माइनस पाँच बटे आठ। अगर हल करके नहीं बताना होता तो हम ऐसे ही कह देते परिमेय संख्याओं के योगफल का क्रम विनिमेय है, तो दोनों पक्ष जो है आपस में बराबर है। लेकिन इसको हल करके बताना है तो तेरह और आठ का जो हम लघुत्तम लेंगे तो होगा एक सौ चार। आप लोग निकाल के देख लेंगे, एलसीएम निकालना बताया गया है, आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। आठ से जब हम एक सौ चार को भाग देंगे तो वो तेरह बार में कटेगा, तेरह गुना माइनस पाँच प्लस, और तेरह से जब हम एक सौ चार में देंगे तो वो कितनी बार में जाएगा, आठ बार में, आठ गुना माइनस नौ बराबर, इसका भी एलसीएम एक सौ चार होगा क्योंकि दोनों के हर वही है तेरह और आठ। इसमें क्या होगा, अब तेरह से जब भाग देंगे तो सेम को चीज़ें यहाँ भी होंगी, आठ गुणे माइनस नौ प्लस तेरह गुणे माइनस पाँच, तेरह गुणे माइनस पाँच। अब होगा क्या, तेरह पचे पैंसठ माइनस पैंसठ और यहाँ हो जाएगा माइनस आठ नवा बहत्तर बटे एक सौ चार।
ये होगा माइनस बहत्तर और माइनस पैंसठ, गुणा करके आप लोग देख लेंगे, बटे एक सौ चार। अब क्या होगा, पाँच और दो सात, मत पाँच और दो सात और सात छः तेरह, सात छः तेरह बटे एक सौ चार। ये भी क्या होगा, पाँच दो सात, एक सौ सैंतीस बटे एक सौ चार माइनस का, मतलब हर करके हल करके देखने पर आ रहा है कि जो हमारा दाहिना पक्ष है, मतलब दोनों पक्ष जो हैं, दाहिना या बायां कहें, L H S R H S कहें, या ये कहें कि दोनों पक्ष जो हमारे हैं वो समान आ रहे हैं, तो इससे ये सत्यापित होता है कि दोनों पक्ष क्या हैं, समान है। इसके आगे का प्रश्न भी आप तीसरे का जो बाकी प्रश्न है उसे आप फिर इसी प्रकार से करके देख लेंगे। चौथे प्रश्न में कह रहा है कि दो परिमेय संख्या है, चौथे में कह रहा है दो परिमेय संख्या ए और बी है, ए और बी दो परिमेय संख्या है, और ए प्लस बी बराबर ए प्लस बी बराबर माइनस पंद्रह बटे ग्यारह, तो बी प्लस ए बराबर क्या होगा, बी प्लस ए बराबर क्या होगा। तो जैसा कि हमको पता है कि दो परिमेय संख्याओं के क्रम बदलने पर भी योगफल उनका वही प्राप्त होता है, तो a प्लस बी बराबर अगर माइनस पंद्रह बटे ग्यारह है तो b प्लस ए बराबर भी क्या होगा, माइनस पंद्रह बटे ग्यारह। इसमें कुछ हल करना ही नहीं है, ये क्या होगा, माइनस पंद्रह बटे ग्यारह। अगला है पांचवा प्रश्न, निम्नांकित कथन रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, की पूर्ति अपनी अभ्यास पुस्तिका में कीजिए, करा अपनी अभ्यास पुस्तिका में कीजिए। पांचवा, अब आते हैं अपने पांचवें प्रश्न पे, जिसमें कह रहा है निम्नांकित रिक्त स्थानों की पूर्ति अपनी अभ्यास पुस्तिका में कीजिए। तो प्रश्न हमारा ये है, तो इसमें क्या करना है, मान लीजिए कि हमको नहीं पता है कि यहाँ पे क्या आएगा। वैसे तो देख लेंगे परिमेय संख्याओं के योगफल का क्रम विनिमय नियम, तो ये पता चल जाए कि पाँच बटे माइनस ग्यारह यहाँ पे आएगा, लेकिन हम मान लेते हैं कि यहाँ पे कौन सी संख्या आएगी, ए। अब ए का मान निकालना है, ए प्लस माइनस बारह बटे सात बराबर माइनस बारह बटे सात प्लस पाँच बटे माइनस ग्यारह। अब माइनस बारह बटे सात को उधर करेंगे तो ए बराबर प्लस और माइनस का गुणा माइनस होता है, माइनस बारह बटे सात प्लस पाँच बटे माइनस ग्यारह, यहाँ पे हो जाएगा ये प्लस का, क्योंकि प्लस और माइनस का चिन्ह माइनस होता है, फिर माइनस उधर जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, प्लस बारह बटे सात। अब ये प्लस का बारह बटे सात और ये माइनस का बारह बटे सात, तो माइनस का बारह बटे सात प्लस के बारह बटे सात से कट जाएगा, तो जो हमें ए का मान प्राप्त होगा वो क्या प्राप्त होगा, पाँच बटे माइनस ग्यारह, पाँच बटे माइनस ग्यारह। अब आते हैं हम अपने अगले प्रश्न पे, छठ छठवें प्रश्न पे। बाकी के जो प्रश्न हैं उनको भी आप ठीक इसी प्रकार से कर लीजिएगा। छठवें प्रश्न में कह रहा है कि सरल कीजिए, सरल कीजिए, सरल कीजिए, जिसमें है पहला प्रश्न तीन बटे चार प्लस माइनस आठ बटे नौ प्लस पाँच बटे आठ। छठवें का जो पहला है, अब सबसे पहले तो इनके हर समान नहीं है, तो हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। इनका जब एलसीएम लेंगे तो एलसीएम मिलेगा सेवेंटी टू, आप निकाल के देख लेंगे। उसके बाद अब चार से जब सेवेंटी टू को काटेंगे तो ये अट्ठारह बार में कटेगा। आप काट के देखेंगे, अट्ठारह गुणा तीन प्लस आठ गुना माइनस आठ प्लस आठ से जब बहत्तर को काटेंगे तो नौ बार में कटेगा, नौ गुणे पाँच, तो तेरह, अट्ठारह गुणा तीन, अट्ठारह तिया चौवन, प्लस और माइनस का गुणा माइनस, आठ हटाएँ चौंसठ और नौ पचे पैंतालीस बटे बहत्तर। जब हम चौंसठ में से चौवन को घटाएंगे तो बचेगा हमें माइनस दस, माइनस का दस, या चौवन और पैंतालीस को हम जोड़ लें या इसमें से इसको घटा दें, तो ये बचेगा माइनस दस प्लस पैंतालीस बटे बहत्तर। अब जब माइनस दस प्लस पैंतालीस में से घटेगा तो ये क्या मिलेगा हमें, पैंतीस बटे बहत्तर। तो सरल करने पे हमें जो संख्या प्राप्त हो रही है वो क्या है, पैंतीस बटे बहत्तर। अब इसी क्रम में जो सातवां प्रश्न है कि योग के संक्रिया का प्रगुणों का हल कीजिए, उनका प्रयोग करके आप क्या कीजिए, उसको हल कीजिए। योग के संक्रिया के प्रगुणों का प्रयोग करके आप क्या कीजिए, हल कीजिए। जो सातवां है उसका पहला जो प्रश्न है, तीन बटे सात प्लस माइनस पाँच बटे चौदह प्लस माइनस ग्यारह बटे चौदह। अब इनका हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम जो होगा वो चौदह होगा, आप लोग निकाल के देख लेंगे। सात से इसमें भाग देंगे तो दो गुणे तीन प्लस एक गुणे माइनस पाँच प्लस एक गुणे माइनस ग्यारह। तो दो तीन छः प्लस माइनस माइनस छः माइनस पाँच माइनस ग्यारह बटे चौदह। ग्यारह में और पाँच सोलह सोलह में से छः गया दस, माइनस दस बटे चौदह। इसका जो उत्तर होगा वो क्या होगा? माइनस दस बटे चौदह। अब आप लोग एलसीएम निकाल के इसको घटा के आराम से देख लेंगे, जो उत्तर हमें प्राप्त होगा वो माइनस दस बटे चौदह प्राप्त होगा। आज के अभ्यास में बस इतने ही सवाल थे, बाकी जो इसमें छूट गए हैं सवाल वो आप पूछ लीजिएगा मुझसे अगर आपको नहीं आते हैं। पहले तो आप उनको हल करेंगे, जो अगर आपको नहीं समझ में आते हैं तो वो प्रश्न आप हमसे।